हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Shree Guru Academy में। मैं मनु वर्मा आपका शुक्रिया हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज का जो टॉपिक होगा, तो आज के टॉपिक में हम आज क्लियर करेंगे हिंदी के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके ऑल Teaching एग्जाम्स के लिए इम्पोर्टेंट होंगे। ठीक है, स्पेशली मैंने बनाया है ये CTET 2020 के लिए, लेकिन ये क्वेश्चन आपके सभी जितनी भी शिक्षक भर्ती हैं सभी में आते हैं। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन पर, जो होगा आपका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़्यादा टफ क्वेश्चन। ठीक है दोस्तों, तो देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन कौन सा है। एकदम से नए प्रश्न मिलेंगे जो आपको बहुत ही ज़बरदस्त लगेंगे। ठीक है, अब आपको बताने के जिसको व्याकरण का ज्ञान हो उसके लिए क्या कहते हैं दोस्तों। जी हाँ, जिसको व्याकरण का ज्ञान हो उसके लिए क्या कहते हैं? व्याकरण पंडित, व्याकरण, व्याकरण प्रणेता या फिर व्याकरण आचार्य। तो दोस्तों बताना है आपको इस प्रश्न का उत्तर क्या हो सकता है। जी हाँ, थोड़ी सी देखिए, जितने भी प्रश्न होंगे ना आपको लगेगा कि बहुत सिंपल है, लेकिन आप आधे से ज़्यादा क्वेश्चंस को गलत करेंगे। क्यों? क्योंकि छोटी छोटी चीज़ों को आप नहीं समझते। ठीक है, आज मैं आपको छोटी छोटी चीज़ें समझाऊंगा जहां से आपका प्रश्न गलत होता है, तो आज के बाद आज गलत नहीं होगा। ठीक है, तो अगर हम इस प्रश्न की बात करें, जिसको व्याकरण का ज्ञान हो उसके लिए क्या कहते हैं दोस्तों, तो उसे कहते हैं व्याकरणाचार्य। ठीक है, व्याकरण आचार्य कहते हैं दोस्तों। ध्यान रखिए, ताला लगाकर अपने दिमाग में नोट कर लीजिए। चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पर, और हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न विकल्पों में से सकर्मक क्रिया का चयन कीजिए। सकर्मक क्रिया बताना है दोस्तों। अकर्मक और सकर्मक क्रिया की एक छोटी सी सिंपल ट्रिक बताऊंगा दोस्तों। ठीक है, जी हाँ, बताना है। अब क्या हो सकता है? लेटना, छूटना, पिघलना या फिर तड़पाना। जी हाँ, बताएं दोस्तों। यहाँ पे आपको बताना है सकर्मक क्रिया। जी हाँ, सकर्मक क्रिया। देखिए अकर्मक और सकर्मक, अगर मैं इस प्रश्न की बात करता हूं तो आपका आंसर हो जाएगा option number D is the right answer. आपका जो तड़पाना है वो आपका सकर्मक क्रिया होगा। लेकिन सकर्मक और अकर्मक क्रिया होती क्या है, यहाँ से कई बार क्वेश्चन आता है, तो ध्यान रखिए। ऐसी क्रिया जिसमें क्रिया को करने के लिए किसी की सहायता ली जाती है। जैसे अगर मैं बात करूं यहाँ पर तड़पाना, तो किसी ना किसी को तड़पाया ही तो जाएगा, ठीक है ना। और ऐसी क्रिया जिसमें किसी अन्य की सहायता ना ले, उसका जो प्रभाव हो वो किसी पर ना पड़े, तो ऐसी क्रिया आपकी क्या कहलाएगी? अकर्मक कहलाएगी। जैसे लेटना, अब भाई इसका आंसर मिल रहा है आपके लिए कि कहाँ लेटा है, कौन लेटा है, कैसे लेटा है, कुछ आंसर नहीं मिल रहा है। लेकिन तड़पाना, तड़पाना किसी ना किसी को तड़पाया जाएगा दोस्तों। छूटना, क्या छूटना, अब दोस्तों कुछ भी हो सकता है। लेकिन अगर हम बात करते हैं पिघलना, पिघलाना होता तो सकर्मक हो जाता और पिघलना है तो अकर्मक हो जाएगा। समझने वाली बात है दोस्तों, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर और हमारा अगला क्वेश्चन है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको बताना है लाघव शब्द का विपरीतार्थक शब्द क्या है। जी हाँ, अब दोस्तों इसी प्रश्न के साथ चलो ये भी बता दीजिए कि लाघव जो होता है, तो इस प्रश्न को पहले बताइए उसके बाद ही समझाता हूँ, ठीक है। जी हाँ, बताएं, विस्तार, संक्षेप, लंबा, दीर्घकालीन। जी हाँ, कमेंट करें। जी हाँ, बहुत बढ़िया दोस्तों। अगर हम बात करते हैं इस प्रश्न की तो लाघव शब्द का जो विपरीतार्थक, विपरीतार्थक का मतलब होता है विलोम शब्द, तो कौन सा होता है? विस्तार। लाघव का होता है विस्तार, होता है विलोम। और यहाँ पर बात करेंगे संक्षेप, तो संक्षेप का भी आपका विस्तार होता है, विस्तार जो विस्तार है वो हो जाएगा, ठीक है। लंबा, अगर हम लंबे की बात करते हैं तो नाटा या ठिगना हो जाएगा और दीर्घकालीन का क्या हो जाएगा? अल्पकालीन हो जाएगा। ये सारे आपको ध्यान रखने हैं। और अगर लाघव की बात करते हैं तो लाघव चिन्ह भी होता है, तो बताइए लाघव चिन्ह कैसा होता है, तो ध्यान रखिए। आप जब डॉक्टर लिखते हैं ना तो डॉक्टर को शॉर्ट में लिख देते हैं छोटा करके, तो ये वाला जो आप लगा देते हैं यही आपका लाघव कहलाता है, लाघव चिन्ह, ठीक है। चल, चलते हैं अगले क्वेश्चन पर जो होगा आपका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, और आपको बताना है कि बड़ों के लिए उपयुक्त अभिवादन का चयन कीजिए। कि हमसे जो बड़े हैं उनका अभिवादन करेंगे तो किस प्रकार करेंगे? साप्रेम नमस्कार, सादर प्रणाम, स्नेह या फिर चिरंजीव। जी हाँ, बताएं दोस्तों, बताएं दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर क्या हो सकता है। जी हाँ, तो अगर हम बात करें बड़ों के लिए उपयुक्त अभिवादन की अगर हम बात करते हैं तो ध्यान रखिए सादर प्रणाम, यानी कि option number B is the right answer, ठीक है। ध्यान रखेंगे ऑप्शन नंबर बी एकदम से करेक्ट हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर और हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? घृत, अतिन, दुग्ध, आंसू। बताइए दोस्तों कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? जो तत्सम नहीं है वो आपको बताना है, यानी कि कौन सा बताना है, तद्भव बताना है, कहने का तात्पर्य यह है। जी हाँ, तो अगर हम बात करें घृत, घृत क्या होता है दोस्तों? घृत एकदम से क्या है, ये तत्सम होता है दोस्तों, ध्यान रखिए। अतिन भी तत्सम होता है और दुग्ध भी आपका दूध का तत्सम होता है, लेकिन आंसू, आंसू का जो तत्सम होता है वो अश्रु होता है, ये नहीं होता है। और यही हो जाएगा हमारा राइट आंसर, क्योंकि इसमें पूछा है नहीं दोस्तों, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है यदि आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो। और दोस्तों बेल आइकन यानी कि घंटी वाले बटन को दबा दीजिए, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम प्राप्त होता रहेगा जब भी हमारी वीडियो अपलोड होगी, ठीक है। अब बात करते हैं कि उपयुक्त वाक्यांश का चयन कीजिए। बलिदान की भावना के प्रेरक होते हैं, जो बलिदान की भावना के प्रेरक होते हैं वो कौन होते हैं? समाज सुधारक, संस्कृति पुरुष, देशभक्ति या फिर स्वामी भक्त। जी हाँ, इस प्रश्न का उत्तर बताएंगे।
आप सभी लोग कर देंगे इस प्रश्न के लिए, सिंपल सा प्रश्न है। जी हाँ, तो अगर हम बात करते हैं उपयुक्त वाक्यांश का चयन कीजिए बलिदान की भावना के प्रेरक। बिल्कुल दोस्तों, हमारे जो देशभक्त, ये देशभक्ति नहीं होगा, यहाँ पे देशभक्त हो जाएगा, ठीक है। जो देशभक्त होते हैं वो क्या करते हैं, हमेशा देश के लिए बलिदान होने की भावना रखते हैं। आपने देखा होगा जो हमारे सैनिक होते हैं उनको भी देशभक्त कह सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, देश के लिए बलिदान होने के लिए तैयार रहते हैं ऑल टाइम, ठीक है। अब बात करेंगे कि मानव शब्द के लिए उपयुक्त भाववाचक संज्ञा का चयन कीजिए। मनस्वी, मानवता, मनुष्य और ये आपका लास्ट है आदमीयता। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं आदमीयता कुछ कुछ भी नहीं होता, ठीक है, तो ये आपका कट हो जाएगा। लेकिन मानव शब्द से भाववाचक बनाएंगे तो मानवता होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी एकदम से करेक्ट हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, और अगला क्वेश्चन दोस्तों वाकई में बहुत ही अच्छा है। जी हाँ, इस प्रश्न को आप बताएंगे कि रिक्त स्थान की पूर्ति यहाँ पर करना है कि रिक्त स्थान की पूर्ति करने के लिए उपयुक्त वाक्य का चयन कीजिए। महात्मा गांधी अहिंसा के <coughs> साक्षात, यहाँ पे खाली स्थान में बताना है आपको क्या आएगा। विग्रह थे, अनुग्रह थे, परिग्रह थे, अपरिग्रह थे। जी हाँ, ये आपका प्रश्न आया हुआ है दोस्तों। जी हाँ, ये प्रश्न आपका आया हुआ है, किसमें आया है तो बताइए। जी हाँ, अनुग्रह थे, क्या होगा? अनुग्रह होगा, परिग्रह होगा, अपरिग्रह होगा। तो दोस्तों ध्यान रखिए, महात्मा गांधी अहिंसा के साक्षात अनुग्रह थे, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी एकदम से करेक्ट हो जाएगा, अनुग्रह थे। दोस्तों ध्यान रखिए इस प्रश्न को अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए यदि आपको ना पता हो तो, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, और हमारा अगला क्वेश्चन होगा दोस्तों, कवि शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? कवि शब्द का स्त्रीलिंग रूप आपको बताना है दोस्तों, जो कि क्या हो सकता है, कवियत्री, कवयित्री, कवयित्री या फिर कवियत्री। तो दोस्तों बताइए, अगर ये प्रश्न आपको नहीं पता तो दोस्तों मैं आपसे कहना चाहूँगा आपको कुछ भी नहीं पता, क्योंकि दुनिया में, दुनिया की तो नहीं कहूँगा, हमारे देश का कोई भी एग्जाम होगा जिसमें ये प्रश्न ना आया हो, ठीक है। हर एग्जाम में ये प्रश्न आता है, तो बताना है इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा। आप सभी लोग राइट देते हैं एकदम से, कवयित्री, यानी कि option number C is the right answer. और दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही हो तो एक बार लाइक और शेयर कर दीजिए दोस्तों, ठीक है, लाइक और शेयर कर दीजिए यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो। अब आपको बताना है दोस्तों, रिक्त स्थानों की पूर्ति के लिए उपयुक्त कारक चिन्ह का चयन करना है आपके लिए। प्रत्येक प्रश्न यहाँ आपको बताना है कि प्रत्येक प्रश्न और यहाँ खाली स्थान में क्या भरना चाहिए कि चार संभावित उत्तर दिए गए हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें के लिए, में, के, से, क्या हो सकता है प्रत्येक प्रश्न। अब में से चार संभावित उत्तर दिए गए हैं, ये तो गलत हो जाएगा, आप सभी लोग जानते हैं। अगर हम बात करते हैं प्रत्येक प्रश्न में चार संभावित उत्तर दिए गए हैं, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा।
अब आपका बचा ऑप्शन फर्स्ट और ऑप्शन सी। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो ध्यान रखिए प्रत्येक प्रश्न के लिए option number first is right answer. प्रत्येक प्रश्न के लिए चार संभावित उत्तर दिए गए हैं। सी नहीं होगा दोस्तों, ध्यान रखिए सी आंसर मत दीजिए, ऑप्शन नंबर ए एकदम से करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, और ये प्रश्न आपको कंफ्यूज करके रख देगा। आपको बताना है कि कौन सा शब्द जंगल शब्द का पर्यायवाची नहीं है। जंगल शब्द का पर्यायवाची नहीं है दोस्तों, वो आपको बताना है। अटवी, कांता, कांतार या फिर कानन। जी हाँ बताएं, आपको कंफ्यूज करने वाला प्रश्न है दोस्तों, बताना है इस प्रश्न का उत्तर क्या हो सकता है। जी हाँ बताएं। तो यहां पर ध्यान रखिए अटवी आपका पर्यायवाची होता है जंगल का, कांतार ये भी बिल्कुल होता है, कानन ये भी आपका जंगल का पर्यायवाची होता है, लेकिन कांता आपका नहीं होता है। कांता आपका काय का होता है? तो कांता आपका पत्नी का पर्यायवाची होता है। ठीक है, कांता पत्नी का पर्यायवाची होता है और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, option number B is the right answer. ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, और हमारा अगला क्वेश्चन है आज का, निम्नलिखित शब्दों में से शुद्ध रूप है। शुद्ध रूप आपको बताना है, प्रज्वलित, प्रज्वलित, प्रज्वलित या फिर प्रज्वलित। जी हाँ बताएं दोस्तों, इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा कि निम्नलिखित शब्दों में से शुद्ध रूप आपको बताना है कौन सा है। जी हाँ, तो यहाँ पर दोस्तों सिंपल सा क्वेश्चन है, आप सभी लोग जानते हैं इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, और इस प्रश्न का जल्दी से कमेंट करें क्या होगा। जी हाँ बताएं। तो अगर हम बात करते हैं तो आपका प्रज्वलित यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट एकदम से करेक्ट हो जाएगा, ये आपका शुद्ध है। और दोस्तों दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ आपको याद रखनी है कि यहाँ पर आपका ये भी मुझे लगता है थोड़ा सा गलत ही लिखा हुआ है, क्योंकि प्रज्वलित में डबल जा होता है। ठीक है, जी हाँ, जैसे उज्जवल होता है उसी तरीके से ये होता है, तो मुझे लगता है ये भी आपका गलत ही लिखा हुआ है। ये, ये वाला एकदम से करेक्ट है, लेकिन आपका CTET exam, CTET exam में ये वाला प्रश्न आया था, लेकिन आंसर माना गया था ये, ठीक है, क्योंकि इसके अनुसार ये दिया गया था और ये वाला आपका नहीं दिया गया था इसलिए। ठीक है, जी हाँ, चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हमारा अगला क्वेश्चन है, स्वयंवर शब्द में कौन सा उपसर्ग उपयुक्त है। जी हाँ, स्वयंवर शब्द में कौन सा उपसर्ग एकदम से करेक्ट है, ये आपको बताना है। स्वा, सा, स्वयं, सम। तो आपको बताना है स्वयंवर शब्द में कौन सा उपसर्ग उपयुक्त है दोस्तों। जी हाँ, कमेंट करें, कमेंट करें इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। तो यहाँ पर बात करते हैं, आप दो चीज़ों में कंफ्यूज हो जाओगे। आप तो यहाँ पर लगा सकते हो स्वा, आपने स्वा भी लगाया है कुछ लोगों ने और कुछ लोगों ने स्वयं लगाया है। ठीक है, तो आपका ये सा और सम ये तो कट हो जाएगा। अब आपका ऑप्शन फर्स्ट और सी या बचा, तो आप बताएंगे दोस्तों स्वा नहीं होगा, ये वाला ऑप्शन सी एकदम से करेक्ट हो जाएगा, स्वयं ये आपका उपसर्ग है दोस्तों, ध्यान रखना है दोस्तों। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा option number C is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और आपको बताना है गवैया किस प्रकार का शुद्ध रूप है।
गवैया किस प्रकार का, किस प्रत्यय का शुद्ध रूप है दोस्तों? कर्तवाच्य, कर्मवाच्य, करणवाच्य या फिर आपका भाववाच्य। जी हाँ, बताना है दोस्तों, ये प्रश्न का उत्तर आपको बताना है दोस्तों, क्या हो सकता है। जी हाँ, बताएं दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर क्या हो सकता है। तो ध्यान रखिए जो गवैया है, गवैया आपका क्या है, तो आपका कर्तवाच्य, यानी कि option number A is the right answer, एकदम से करेक्ट हो जाएगा। आपको जो ऑप्शन है ना, ऑप्शन इतने कंफ्यूजन वाले दिए हैं मैंने कि आप कंफ्यूज हो जाओगे इन ऑप्शंस को देखकर। ये प्रश्न आता है बहुत ही इंपॉर्टेंट, आपका जितनी भी शिक्षक भर्ती हैं हर शिक्षक भर्ती में ये प्रश्न आया हुआ है दोस्तों कि रंगमंच पर पर्दे के पीछे का स्थान क्या कहलाता है? नैऋत्य, नैपथ्य, प्रेक्षागृह या फिर अलिंद। बताएं दोस्तों, इस प्रश्न का उत्तर बताएंगे क्या हो सकता है। तो यदि आपने किसी भी एग्जाम की तैयारी की होगी तो आपको इस प्रश्न का उत्तर जरूर पता होगा। तो ध्यान रखिए नेपथ्य कहलाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी एकदम से करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी एकदम से करेक्ट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जान लेते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से कवर होंगे कि पूर्व और उत्तर के बीच वाले कोण को उत्तर पूर्व या फिर ईशान कहते हैं। उत्तर और पूर्व, ध्यान रखिए उत्तर और पूर्व की जब भी बात होगी और उसके बीच में जो कोण होगा उसको उत्तर पूर्व या फिर ईशान कहा जाता है। और पूर्व और दक्षिण के बीच वाले कोण को दक्षिण पूर्व या फिर आग्नेय कहते हैं। और दक्षिण और पश्चिम के बीच वाले कोण को दक्षिण पश्चिम या फिर नैऋत्य कहते हैं। तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपको ध्यान रखने हैं जो आपके बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एक एक क्वेश्चन का जो चयन है बहुत ही सोच समझ कर किया गया है आपकी एग्जाम की दृष्टि से, ठीक है। वीडियो दोस्तों पसंद आई हो तो एक बार लाइक और शेयर कर देना है और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन यानी कि घंटी वाले बटन को दबा देना है, जिससे क्या होगा आपको नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहेगा, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और तैयारी करते रहिए दोस्तों, ठीक है। तो चलिए बाय बाय दोस्तों।